पाठ दो, चालाक चुन्नू। एक घना जंगल था। उस जंगल में दो मित्र चुन्नू मेमना तथा भोलू बछड़ा रहते थे। दोनों में चुन्नू अधिक चालाक और नटखट था। एक दिन चुन्नू बोला, मित्र, सूरज का घर इस पहाड़ी के पीछे है। अस्त होने पर यह अपने घर जाकर आराम करता है। इस बात पर भोलू को आश्चर्य हुआ। नटखट चुन्नू फिर बोला, चलो मित्र, देखते हैं इसका घर कैसा है। यह क्या खाता है, कैसे सोता है? दोनों मित्र अपने अपने माता पिता को बिना बताए सूरज का घर देखने चल दिए। चलते चलते मार्ग में एक गहरा नाला पड़ा। नाला देखकर भोलू डर गया। वह बोला, भाई वापस चलो, मुझे तो डर लगता है। चुन्नू बोला, तुम तो डरपोक हो, मुझे तो किसी चीज़ से भी डर नहीं लगता। उसने छलांग लगाई और नाले के दूसरी ओर पहुँच गया। चुन्नू को देखकर भोलू ने भी छलांग लगाई और नाला पार कर लिया। चलते चलते कुछ दूरी पर उन्हें एक पत्थर दिखाई दिया। वे दोनों जैसे ही पत्थर के पास पहुँचे, उन्होंने देखा कि दूर से दिखाई देने वाला पत्थर वास्तव में एक थैला था। उस थैले में भालू, शेर, भेड़िए और लोमड़ी की खालें ठूस ठूस कर भरी थी। थैला लेकर दोनों मित्र पहाड़ी के ऊपर जा पहुँचे। वहाँ एक तंबू लगा था। उसमें से ढोलक और गाने की मधुर ध्वनि सुनाई दे रही थी। चुन्नू ने तुरंत दरवाज़ा खोल दिया। तंबू का दरवाज़ा खुलते ही दोनों मित्र आश्चर्यचकित रह गए। यहाँ तो दावत चल रही थी। शेर हुक्का पी रहा था, भालू हलवा खा रहा था, भेड़िया पकोड़े खा रहा था। लोमड़ी ढोलक बजाकर गीत गा रही थी। तंबू में घुसते ही दोनों मित्र समझ गए कि हम किसी मुसीबत में फंस गए हैं। लोमड़ी मीठी मीठी बातों से उनका स्वागत करने लगी। आइए आइए, बैठिए मेहमानों। प्रभु की कृपा से आप लोग हमारे त्योहार के प्रतिभोज में शामिल हुए हैं। आप भी हमारी तरह खुशी के गीत गाइए। चालाक चुन्नू अपने घुंघराले बालों को झटकता हुआ बोला, लाओ लोमड़ी दीदी, मैं डफली बजाकर आपको अपना प्रिय गीत सुनाता हूँ। चुन्नू गीत शुरू करता है, डफली बजाता हूँ ढप टप शान से, दुश्मनों को हम मारेंगे जान से। शेर का हमको नहीं है डर, भालू का भी हम तोड़ेंगे सर। भेड़िए से डरने वाले हम नहीं, लोमड़ी की चालाकी में दम नहीं। बोल देंगे सभी पर धावा अभी, जालिमों को देते हैं सजा अभी। सभी जानवर गीत सुनकर बोले, बड़ा निडर प्राणी है। शेर दहाड़ते हुए बोला, तुम कौन हो? चुन्नू बोला, हम जंगली शिकारी हैं। भालू गुर्राते हुए बोला, कहाँ जा रहे थे? चुन्नू ने जवाब दिया, हम दोनों मित्र माल का थैला लेकर जा रहे थे। भेड़िया फुसफुसाया, देखिए कैसा माल है। चुन्नू निश्चिंत होकर बोला, ये जानवरों की खाले ही हमारा माल है। लोमड़ी चीखती हुई बोली, ये खाले तुम कहाँ से लाए? चुन्नू व्यंग भरी मुस्कान से बोला, ये तुम्हारे भाई बहनों की ही हैं, हमने उतारी हैं। यह सुनते ही शेर, भालू, भेड़िया और लोमड़ी अपनी अपनी आवाजों में भय से चीखने लगे और तंबू छोड़कर भाग खड़े हुए। हिंसक जंतुओं द्वारा छोड़े गए शेष व्यंजन दोनों मित्रों ने बड़े चाव से खाए। फिर चुन्नू ने वहाँ अधिक समय तक रहना उचित नहीं समझा और दोनों वहाँ से भाग निकले। चुन्नू आगे आगे भाग रहा था और उसके पीछे पीछे भोलू भाग रहा था। शाम होते होते दोनों मित्र अपने घर पहुँच गए। घर वाले उन्हें देखकर बहुत खुश हुए, लेकिन दोनों मित्र यह पता न लगा सके कि सूरज रात में विश्राम कहाँ करता।